नवस्कार दोस्तों भाईयों प्यारे किसान सातियों स्वागत करता हूँ आप सभी का हमारे प्यारे से यूटूब चैनल इन्फोटेक फार्मिंग लेडर में किसान सातियों आज धिनाग हो चुकी है गुनिस अप्रेल दोहजार तेविस दिन हो चुका है बुधुहार वेडनेश डे समय हुआ है अभी हाल फिलाल दस बच कर पंदरा मिर्ट सवादस का समय हुआ है और वीडियो आपको देखने को मिलेगा साड़े दस बजे के बाद में किसान सातियों आज हम बात करने वाले हैं मद्यप्रदेश की सबसे बड़ी मंडी इंदोर की चोईत्रा मंडी और शाया प्रमंडी दोनों मंडियों में आलू प्याज लसुन तिनों जिनसों की कितनी आमदा नी रही दोनों मंडियों में और शिरुवाती निलामी का दोनों रेट निकल कर आया है आए जान लेते हैं इस वीडियो के माध्यम से किसान सात्यू आप से हमेशा से एक निवेदन रहता है कि वीडियो आप पूरा देखते हैं लेकि चेनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं यह आपकी सबसे बड़ी गलती है तो आप से दोनों हाथ जोड़क हम एक ही वीडियो डाल रहे हैं अभी इसलिए शाम को छी वज़े आपको एक फैनल भाव का वीडियो जरूर देंगे और जिसके अंदर बात होगी सरकार के संब्धित वो वीडियो जरूर देखिएगा किसान सात्यू सबसे पहले बात कर लेते हैं शाया पुरमंडी की अग अगर बात करें तो लसुन हमारी एक्सपोर्ट क्वालिटी की जो सूपर लसुने शाया पुरमंडी में चार हजार से पच्पन रूपे के बीच में हैं पच्पन सो से लगा के बीच में कुछ लोट बिके हैं बात कर लेते हैं प्याज की नासिक प्याज मंडी से धीरजरे गयाब हो गया है कुछ आ रहा है तो 5 रूपे 6 रूपे तक जा रहा है नेफिट प्याज के अगर बात करें तो नेफिट प्याज में जो एक्सपोर्ट क्वालिटी का सूपर प्याज है वह विक्राए 800 रूपर से लगा के साड़े नुस रूपरती कुंटल के हिसाब से का दुखा लाट अगर उपर गया तो अभी उसकी जानकरी प्रत्त नहीं वी फाइनल वाव के वीडियो में आपको जानकरी देती जाएगी चलिए बात कर लेते हैं इंदूर की चोहित्रह मंडी की इंदूर की चोहित्रह मंड लगा के जीटू ऊटी और यावन सिल्वर छी हजार से लगा के साड़े साथा रुपर तक भिक्रें रियावन सिल्वर ये काद लाट उपर भी का है ठीक है बात कर लेते प्याच की तो प्याज हमारा किसां सात्यों जो नेफिट प्याज है वह एक हजार रुपे आज भी ठ देखिएगा उसके अंदर धमाकेदार इंट्री होगी हमारी आज सरकार के खिला चाहे कोई भी सरकार के पक्ष में हो मुझे उससे मतलब नहीं है विपक्स भी मजबूत होना चाहिए और मैं विपक्स में रहना चाहूंगा सरकार के चाहे सरकार कांग्रेस की हो या फिर भा पक्स का जब पक्स होता है वो मजबूत होना चाहिए